क्या रीज़न है कि जब cricket trials होते हैं तो 90 परसेंट प्लेयर्स रिजेक्ट हो जाते हैं। और कभी कभी आपने ट्रायल्स में देखा होगा ना कि कुछ ऐसे प्लेयर हैं जो हाईली स्किल्ड हैं, लेकिन उनसे कम स्किल वाले बच्चे सेलेक्ट हो जाते हैं। आपने भी देखा होगा, हम हम भी देख रहे हैं कि कुछ खिलाड़ी में बहुत अच्छी पोटेंशियल है, लेकिन जब भी ट्रायल्स होते हैं या जब भी बाकी चीज़ जैसे ट्रायल्स के बाद सिलेक्शन मैचेस होते हैं, बाकी मैचेस में वो अच्छा परफॉर्म करते हैं, लेकिन सिलेक्शन मैचेस हो जाते हैं, होते हैं तो उनका परफॉर्मेंस उस तरीके से नहीं हो पाता जिस तरीके से होना चाहिए। इन सिंपल ये भी कह सकते हैं कि वो क्रिकेट ट्रायल क्लियर नहीं कर पाते। तो आपके काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आते थे, सर क्रिकेट ट्रायल कैसे क्लियर करें, या क्रिकेट ट्रायल में क्या देखा जाता है, या किस तरीके से मैं ट्रायल देने जाऊँ तो मेरे क्लियर करने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो छोटी छोटी चीज़ जैसे क्या है ना, बहुत बार क्या होते हैं नेट्स में ट्रायल होते हैं तो क्लियर हो जाते हैं ट्रायल, लेकिन जब मैच मिलता है उसके बाद जानते हैं सिलेक्शन मैचेस होते हैं, जैसे इंटर डिस्ट्रिक्ट मैचेस हो गए या डिस्ट्रिक्ट के मैचेस हो गए, मंडल के मैचेस हो गए, उसमें क्यों प्लेयर्स की परफॉर्मेंस नहीं निकलती? कुछ तो रीजंस होगा जो स्किल वाइज तो नहीं है, क्योंकि अगर आपके अंदर स्किल अगर नहीं रहेगा तो आप सिंपल मैचों में भी परफॉर्म नहीं कर पाते। आप सिंपल मैचों में अच्छा खेलोगे, लेकिन जब सिलेक्शन मैचेस होता है same wicket same bowler same तरीके की सिचुएशन, लेकिन आपसे परफॉर्मेंस नहीं होता या उन प्लेयर से परफॉर्मेंस नहीं होता जो आप देख रहे हैं। तो कुछ तो रीज़न होगा। आज उसी, उसी रीज़न पे, पे से पे हम बात करेंगे और कैसे उस रीज़न को अवॉइड करेंगे इस पे भी बात करेंगे। तो पहले मैं बात करूँगा जैसे क्या है कि पहले मेंटल मेंटली रूप से आपको थोड़ा सा तगड़ा होना होगा। मेंटली रूप से ये तगड़ा होना होगा कि जैसे आप कोई सिंपल मैच खेल रहे हैं ठीक उसी तरीके से ट्रायल वाला मैच खेल रहे हैं, ठीक है ना। बहुत बार क्या होता है कि प्लेयर अपनी नेचुरल गेम खेलना भूल जाते हैं ना, या तो वो बहुत डिफेंसिव हो जाते हैं, मैंने देखा है दो चार प्लेयर्स को, वो बहुत डिफेंसिव हो जाते हैं क्योंकि उनको ये डर बना रहता है कि मैं आउट ना हो जाऊं। सिलेक्शन मैचेस की मैं बात कर रहा हूँ, आउट मैं ना हो जाऊं, आउट ना हो जाऊं। और जो जब आप थोड़ा सा आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस की कमी हो, होगी स्पोर्ट्स में या लाइफ में, तुरंत आप गिरोगे, आउट हो जाते हैं वो, क्योंकि वो हाफ हार्टेड खेलते हैं। अगर उनको लगता है कि यार इस गेंद पे स्ट्रोक खेलना है और वो गेंद स्ट्रोक खेलने वाली मिलती है, लेकिन वो लास्ट मिनट में जो उनके अंदर जो डाउट रहता है ना कि खेले या छोड़ दे, तो हाफ हार्टेड खेलते हैं, जिसकी वजह से वो आउट हो जाते हैं। तो पहली चीज़, चाहे आप ट्रायल दें चाहे मैचेस खेल लें, कॉन्फिडेंस आपके अंदर हंड्रेड परसेंट रहना चाहिए। ये बॉलर पे भी लागू है, बैट्समैन पे भी लागू है। आप बैट्समैन हो तो कोई भी शॉट्स, जब भी आप शॉट्स खेलने जाओ तो आपके माइंड में एक भी परसेंट ये नहीं आना चाहता, आना चाहिए कि अगर मैं मिस कर गया, अगर नहीं कनेक्ट हुआ, अगर और मगर आया तो गए आप। ये मैंने देखा है, आपने भी देखा होगा कि आपने अगर सोचा कि यार अगर मैं चार्ज करने गया स्टंप हो गया, तो जब आप चार्ज करने जाओगे और सोच लिया है आपने स्टंप हो, आप स्टंप हो जाओगे।
और जब आपको लगता होगा चार्ज करने के बाद कॉन्फिडेंस में रहते हो कि कनेक्ट हो जाएगा तो कनेक्ट करता है। ठीक इसी तरीके से बॉलर के तौर पे अगर आपको ये लगता है कि यार इस टप्पे पे लग, अगर नहीं पड़ी तो बैट्समैन हिट कर देगा, तो उस टप्पे पे नहीं पड़ेगी। तो आप एज अ बॉलर जब भी ट्रायल्स में बॉल डालें या सिलेक्शन मैचेस में डालें, आप रनअप पे हैं तब भी आपका विजन क्लियर होना चाहिए, मेरा टप्पे पे बॉल गिरेगा तो टप्पे पे गिरेगा। ये पहले आप माइंडसेट वाला लाइए, ये जब लाएंगे तो आपका रिजल्ट भी आने लगेगा। दूसरी चीज़, सिलेक्शन मैचेस भी ऑर्डिनरी मैच है, आप उसको हवा मत बनाएं, अपना नेचुरल खेलें, ठीक है। अपना नेचुरल की यही मतलब है, अगर आपको गंदी बॉल मिल बॉल मिल रही है तो गंदी बॉल खेले, क्योंकि आप सिलेक्शन मैचेस में ना आउट ना होने के चक्कर में ज़्यादा डिफेंसिव हो जाते हो और आपका रन भी नहीं बनता। और आप बीच में जैसे आप 40 बॉल पे 15 रन 20 रन बना के आउट हो गए, अगर वही 40 बॉल आप अपना नेचुरल गेम खेलते तो 40 रन बनाते, ऊपर आउट भी नहीं होते, और 40-20 में काफ़ी डिफरेंस है, आपका और भी रन बनेगा। तो आप अपना नेचुरल गेम खेलें, हवा मत बनाएं। जब भी आप सिलेक्शन मैचेस खेलें सिंपल खेलें और लॉन्ग खेलने की कोशिश करें, जो आपके बेसिक्स जो है आपके वही रखें। और जितना ज़्यादा आप सिंपल रखेंगे अपने गेम को, उतना ज़्यादा चांसेस हैं क्रिकेट ट्रायल क्लियर करने के। और एक चीज़ और, मैं छोटी सी टिप्स, मैंने दो तीन वीडियो क्रिकेट ट्रायल पे बनाया है तो उसमें भी मैंने जिक्र किया है, अपना एटीट्यूड क्लियर करें, ठीक है ना। अपना एटीट्यूड, अपने अंदर हंड्रेड परसेंट एनर्जी लाएं। मैंने देखा है सिलेक्शन मैचेस में या ट्रायल्स में जिन बच्चों का हो गया वो इधर उधर घूमते या भागते या कह सकते हैं कि अपनी एनर्जी बचाते रखते हैं। आपको एक चीज़ ये ध्यान देना है, आपको हंड्रेड परसेंट सेलेक्टर के सामने रहना है। अगर आपको फील्डिंग करने का मौका अगर कोई नहीं आ रहा है तो आपको दौड़ के फील्डिंग करने जाए, आपको नज़र में बने रहना है। अब आपके क्वेश्चन ये आएगा कि सेलेक्टर नहीं सेलेक्ट करते, पॉलिटिक्स हमारे यहाँ है, पॉलिटिक्स वहाँ सारी चीज़ें हर जगह हैं, लेकिन जो स्किल वाले बच्चे रहते हैं जिनके अंदर ये सब एबिलिटी खेल जाते हैं। एक चीज़ मैं और आपको क्लियर कर दूं कि पैसे वाले सिर्फ स्क्वाड में आते हैं, मैच नहीं खेलते। मैच वही जो स्किल जिसके अंदर रहता है। बहुत लोग बहुत कुछ कमेंट करेंगे कि मेरे स्टेट में ये है, मेरे स्टेट में है। ट्रायल क्लियर करने का सिंपल फार्मूला यही है कि सिंपल रखें, जितना ज़्यादा सिंपल रखेंगे उतना ज़्यादा आपके सिलेक्शन के चांसेस हैं। और ये वाली जो मिस्टेक आप करते हैं, यही मिस्टेक मैं बहुत, मैंने मैंने दो चार बैट्समैन देखा है, मैंने दो तीन ऐसे बैट्समैन देखे हैं जिसके अंदर बहुत अच्छी स्किल है, हाईली स्किल्ड हैं, और वो आप बिलीव करेंगे जब भी मैंने उनका मैचेस देखा है, century half century, century half century, मैंने चार पांच उनके सिलेक्शन मैचेस देखे, उनका स्कोर बताएं हम, किसी में उन्होंने फिफ्टी नहीं मारी। क्यों? उनके एटीट्यूड वाली प्रॉब्लम है, स्किल वाली प्रॉब्लम नहीं है, मेंटल वाली प्रॉब्लम है। मेंटल वाली प्रॉब्लम आप दूर करेंगे तो क्रिकेट ट्रायल जरूर क्लियर करेंगे। क्रिकेट ट्रायल सिर्फ एक ट्रायल है, इसको ट्रायल के तरीके से।